I have my colleague Brijesh who is in fact in Bhopal right now. He is speaking to some of the students over there who are protesting. Let's have a look at what they have to say. All right, Brijesh, if you can hear me, go ahead and tell us what exactly is the pulse on ground in Madhya Pradesh. Bilkul, दिखिए, यहाँ, स्कूल शिक्षा मंत्री के एक बयान के बाद यहाँ भी हिजाब को लेकर राजनिती शुरू हुई है. Girls का क्या कहना है? School शिक्षा मंत्री का कहना है कि School में Dress Code का हिस्सा नहीं है हिजाब या बुर्खा. इसलिए School में अगर कोई Dress Code की जगह जो है बुर्खा पहन कर आता है या हिजाब का लगा कर आता है तो उस पर कारवाई की जाएगी. इसको entry school में नहीं मिलेगी. College के क्या कुछ हाल है? यहाँ पर college के कुछ girls हैं और इनसे जानते है क्या कुछ इनकी राये रखती है यह अपने कपड़ों को लेकर. आप बताईए क्या कहना है जिस तरह से South में विवाद चला. उसके बाद आएमपी में भी Controversy शुरू हो गई है. आप लोग क्या चाहते हैं? यह हमारा अधिकार है, यह हमारे धर्म में है. तो हमें तो यह पहनना ही पड़ेगा. और सरकार के हिसाब से यह देश में नहीं चलाया जारा है. जो इसको मतलब कहें के यह नहीं चल रहा है यह वो नहीं पहनना, ऐसा कुछ. मतलब यह हमारी धर्म से जुड़ा हुआ है. तो यह हमारी पहनना है. लेकिन यहाँ पर Controversy यह है के स्कूलों में आखिर हिजाब या बुर्खा क्यों है? ड्रेस कोड जो है, वो क्यों नहीं? ड्रेस कोड भी पहनेंगे, पर हमारा जो राइट है, हिजाब इस अवर राइट है. I'm supporting हिजाब. हिजाब हमें पहनना जरूरी है, और यह हमारा मतलब धर में है, अधिकार है. Some more girls with me. आप से जानते हैं, आप बताइए, आपका क्या पक्ष है, जिस तरह है स्कूलों में आप बैन कर दिया गए, MP में भी. उसके बाद कॉलेज में भी बात चल रही है, कि हिजाब पर रोक लगाई जाएगी, आपका क्या कहना है? जैसे कि सिक लोग भी तो टर्बन पेनते हैं, उनसे तो कोई कुछ नहीं बोलता, तो हम लोग हिजाब पेन रहे हैं, तो काई के लिए, everyone has right to wear whatever they want until it's come to हिजाब. तो सपोर्ट कर रहे हिजाब को, और इनको डर है कि कॉलेज में भी यहाँ बैन ना किया जाए, जिस तरह स्कूल में भी बैन किया गया है. जी, ब्रिजेशी और ये भी बताईए, जो मध्यप्रदेश में अभी हुआ है, एड्यूकेशन मनिस्टर ने भी कहा है कि हिजाब is not part of a uniform, official uniform नहीं होगा, discipline एक focus रहेगा अभी administration के, और वो वाले incident के बारे में बताईए, जिसने मध्यप्रदेश में एक controversy शूरू किया है. जो स्कूल शिक्षा मंतरी हैं, उनका कहना है कि हिजाब जो है, या बुर्खा जो है, वो ड्रेस का हिस्सा नहीं है, हर स्कूल में, चाहे वो सरकारी हो, प्राइवेट हो, या कॉलेजिस हो, उनमें ड्रेस निर्धारित है, और उसी uniform में नहीं आते हैं, तो इसका uniform कोर्ट का उलंगहन माना जाएगा, उनको एंट्री नहीं मिलेगी स्कूलों में, इस विवाद के बाद जो है, लगतार राजनीतिक विवाद शुरू हो गया है, मध्धपरदेश में भी विरोध भी शुरू हो गया है, जो विपक्ष है, कॉंग्रेस है, मध्धपरदेश की, उसने इ एजुकेशन मिनिस्टर अपना ही तरक दे रहे हैं, कि धार्मिक माननताओं को घर पर माने, इसकूलों में इसकी अनुमती नहीं दी जाएगी, लेकिन गल्स का कहना है, कि ये उनका धार्मिक मसला है, जिस तरह इनों ने बताया कि सिख धर्म के लोगों को भी पगड़ी पह वो इस स्कूल शिक्षा मंतरी के बयान का समर्थन करते हुए नजर आ रहे हैं। करनाटा का हमेशा एक जूट ठोके रहा है, और मल्टी कल्चर वहां पर प्रैक्टिस है, लेकिन ये जो स्कूल में ऐसी चीज़े लाके स्कूल बंद करवाना और बच्चों के दमाग में असर गिरता है, ऐसी चीज़े वहां पर उनको कहने से, कि तुम ये करो, तुम ये मत करो, जो रूल्स होते हैं, वो सब के लिए होते हैं, अब तक तो सभी लोग फालो करते आएं। हिपा अजि़ाब पर किसी तरह का हारा रंगामा कताही थीक नहीं है जो इस्टूशन से उनके अपनी देश कोड़ ओते हैं, डिसिप्लीन होती है, डेकोरम होते हैं, और इसीज़न होते हैं, उस पर कमनल कील मत होगिये। आप एक महिला हैं लड़की हैं मैं एक महिला लड़की हूं। मुझे बताईए वो जो तस्वीरे आपने और हमने देश ने देखी हैं। आप और हम शर्मसार हुए या नहीं हुए। एक महिला जो बुरके में हैं उसके पीछे पचास सो भगवाधारी किस तरीके से उसको दोडाने की कोशिश करते हैं। मैं उस बहादूर बेटी को सलाम करती हूं। जिसमें डरी नहीं, रोई नहीं खड़े होकर इन भेडियों का मुकाबला किया है। तीन दिन के लिए करनातका के कॉलेजिस में ताला लगा दिया जाता है, बंद कर दिये गए। ये छोटी बात है। जिस तरह की तस्वीरे आई जा रही है, जिस तरह का भगवा, जंडा, लहरानी की कोशिश तिरंगा हटा कर इंस्टिशन पे की जा रही है। क्या वो छोटी बात है। क्या ये सम्विधान के साथ खिलवाड नहीं है। ऐसे तस्वीरें, भारत की छवी, विजदेशों में क्या छवी पेश कर रहे हैं आप, बेटी बचाओ का नारा देते हैं और बेटियों के पीछे, हिंदुत्वा वादी, गोटसे वादी, अहिंसक बेडियों को दोडाते हैं। और आप कहते हैं, ये ड्रेस कोट का मामला है, ये ड्रेस कोट कब से लागू हुआ है, अभी तब तो ऐसा ही चल रहा था, अचानक क्या हो जाता है। कहें, ये उनकी आजादी है, जिनको गुंगट से परता के खिलाफ थे आंदोलन किया, महिला उने घुंगट चोड़ा, लेकिन आज भी हमारी मा बेहन बेटियां संसकार के तौर पर उनको कमफर्टेबल है, वो पहन रही है, उनसे पुझे परतस्ती नहीं करता है, बुर्क कमफर्ट का रहने है, ये आजादी मिली है, क्या पहनेगी, क्या खाएंगी, क्या खाएंगी, क्या करेंगी जिन्दगी में, और ये महिलाओं पर हमला है उनकी आजादी पर हमला है और एक सोच जो संग की हिंदुत्वा वादी घोटसे वादी हिंसक सोच को थोपने की का प्रयास है जिसे हम कामयाब नहीं होने देंगे किसी कीमत पे भी मैं NSUI के चातरों को सलाम करती हूँ जिन्होंने भगवा जंडा हटाकर देश के तिरंगे जंडे को लहराया है उस इंस्टिटूट में वाकिस जाकर मैं सलाम करती हूँ उन युवा चातरों को जिए हमारी इन बेडियों के कवच बनकर उनको एक सेफ पैसेज दे रहे थे जो ह हमारी बेटियों में थी यह खिलवार क्यों किया झारा है हम पूछना चाहते हैं कि कैसा तरीका इस देश के अंदर क्या शरम ना-तस्वीर की पूरे विश्व के सामने पेश की जारी है कि मलाला यूसफ जई को बोलना पड़ रहा है आप सोचने कि सस्तर पर चला गए और ये कहते हैं छोटा मॉमला है यूपी चुनाव के बीच में आप इसका हिंदू-Muslim दुरूवी करन करने के लिए भगवा लहराने के लिए तिरंगे का पमान करने के लिए सम्विधान का पमान कर रहे हैं यह बर्दाश नहीं करेंगे चुनाव तो शाद बाजबा जीत जाएगी पर इस तरह से देश नहीं जीत सकता है और मैं बाजबा की चिंता नहीं हमेज देश की चिंता है देश के सम्विधान की लोगों की आजादी बेटियों की सुरक्षा दन्याबाद हमारे साथ जुडने के लिए Alka ji thank you for sharing your insights on this particular story let's listen in to his reaction from Muslim girls on what they had to say about this controversy ना नू assignment submit माला के college ओकती दे अलीव गेट अतराने यला बॉइस गुम कटकोंडी नीन बर्बेडा college गे बुर्खा आकोंडी college गोग बेक अंद्रे बुर्खा तक दी नीन वोलगडे ओक बेको इला नीन बुर्खा दरीर बेक अंद्रे मने गोगो आपसंता यल्दू ओक अलू बॉइस गोगडे ओडे ओ आलो थक्सना नीन खी गुम कटकोंडी नीन खीवी फ्रा अनू अट्यक मड़का बर्ते ओरू जैश्री राम जैश्री राम ऑना नीन बुर्खा तबी बुर्खा तबी नीन आकोंडी नम college बर्बार दो इदुआत ओंगा आत्के नानू अलाग पर souvent बैंस अट्वारी पर अगैंचरा यंट आ तुमा करेट वार। और रonce, now of course that girl was saying that she was being stopped perlu by entering the education institutions she was saying that when she you try to get in enter to her education institution she was told that either you remove your hijab or you will not be allowed like to enter the marketing a education institutions now because that was the reaction we would get getting in from the ground Kåla subscribe to the news X YouTube channel कर दो सब्सक्क्राइब कर दिए!